namaskar Doston, आज की इस वीडियो में हम लेकर आए हैं texmo कंपनी की पानी वाली मोटर। यदि आपके घर के अंदर भी पानी की समस्या है, जैसे कि supply का पानी अच्छे से नहीं आ पाता है या फिर आता ही नहीं है, या फिर आपको ज़्यादा ऊंचाई के ऊपर पानी पहुंचाना है, या फिर आपको ज़्यादा दूरी के ऊपर पानी पहुंचाना है, इसके अलावा 15-20 फीट नीचे ज़मीन से पानी खींचना, इस तरह की समस्या आपके घर के अंदर है तो दोस्तों आप texmo कंपनी की half HP की मोटर परचेज कर सकते हैं। इस वीडियो में हम इसे Unboxing करने वाले हैं, इसके सभी फीचर्स बताने वाले हैं, इसकी क्वालिटी बताने वाले हैं और साथ में दोस्तों इसका मार्केट Price क्या है वह भी आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाले हैं। बॉक्स के ऊपर आप देखेंगे यहाँ पर लिखा एक्वा ग्रुप है, texmo कंपनी का नाम यहाँ पर लिखा हुआ है। इस मोटर के मॉडल की बात करते हैं तो D M S zero two इसका मॉडल है। इस water pump को domestic Monoblock Pump बोलते हैं, यानी कि घरेलू यूज के लिए बेस्ट यह मोटर है। बॉक्स के ऊपर कंपनी की टेप होती है, टेप को हमने हटा दिया है। अब मैं आपको इसकी पैकिंग दिखा देता हूं। तो मोटर की हम पैकिंग की बात करते हैं। पैकिंग आपको बहुत ही अच्छी क्वालिटी की मिलने वाली है। डबल आपको यहाँ पर गत्ता मिलने वाला है, यानी कि जो बॉक्स तो होता ही उसके अलावा अंदर की तरफ मोटर के साइड में भी आपको गत्ता लगा हुआ देखने को मिलेगा। तो दोस्तों अब आप अंदर की तरफ मोटर देख सकते हैं। अब मैं आपको ये जो मोटर है इसको बॉक्स से बाहर निकाल कर दिखा देता हूँ। मोटर को हमने पैकिंग से बाहर निकाल दिया। अब आप सामने इसका लुक देख सकते हैं। पूरी हेवी क्वालिटी की आपको यह मोटर देखने को मिलेगी। आगे की साइड आप देख सकते हैं, आगे वाला जो हिस्सा आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर अंदर की तरफ अम्पेलर लगा होता है। बहुत ही अच्छी क्वालिटी का अम्पेलर यूज किया जाता है और कंपनी का नाम सामने मोटर के ऊपर लिखा हुआ है। ऊपर की साइड में यहाँ पर आपको दो पॉइंट देखने को मिलेंगे। एक साइड से पानी इन होता है, दूसरी साइड से पानी आउट होता है। यहाँ पर एक इंची की पाइप लगाई जाती है। अब मैं आपको इस पानी वाली मोटर का साइड से लुक दिखा देता हूँ। तो साइड से आप इसका लुक देखेंगे तो इस तरह का लुक आपको देखने को मिलने वाला है। यानी कि दोस्तों पूरी हेवी क्वालिटी की आपको यह पानी वाली मोटर मिलने वाली है और अंदर जो वाइंडिंग की हुई है प्योर कॉपर वायर की वाइंडिंग की हुई है। पीछे की साइड से इस मोटर का आप लुक देख सकते हैं। पीछे की साइड में एक पंखा लगा हुआ है जो कि इस मोटर को कूल रखने का कार्य करता है। और दूसरी साइड से आप इस मोटर का लुक देखें तो इस तरह का लुक आपको देखने को मिलेगा। सिंगल कैपेसिटर के अंदर यह पानी वाली मोटर आती है। नीचे की साइड में एक छोटा सा बॉक्स लगा हुआ है, वहां पर बिजली के कनेक्शन किए जाते हैं। तो दोस्तों लुक वाइज आपने पानी वाली मोटर देख ली है। अब हम बात कर लेते हैं इसके फीचर्स के बारे में, इसके जो भी स्पेसिफिकेशन है उसके बारे में। यह जो पानी वाली मोटर है single phase self running monoblock है। हमारे घर के अंदर जो बिजली आती है 200 वोल्ट से लेकर 240 वोल्ट के बीच में यह अच्छे से वर्किंग करेगी। क्लास की बात करें, क्लास बी के अंदर यह मोटर है। एम्पेयर की हम बात करते हैं तो 4.8 एम्पेयर यह लोड लेती है। आरपीएम की बात करते हैं तो 1420 इसके आरपीएम दिए, यानी कि एक मिनट के अंदर यह 1420 बार घूमती है। इस मोटर का हम मॉडल की बात करते हैं तो D M S zero two इसका मॉडल है। साइज की हम बात करते हैं पच्चीस गुना पच्चीस एम एम, यानी कि एक इंची का पाइप इस मोटर के अंदर लगाया जाता है। यह पानी वाली जो मोटर है 0.37 किलो वाट की है, यानी कि इस मोटर को आप लगातार तीन घंटे चलाते हैं तो अप्रोक्स एक यूनिट बिजली की खपत आपकी रहेगी। एचपी की बात करते हैं तो half HP की यह पानी वाली मोटर है। अब हम बात कर लेते हैं इसके हेड के बारे में, यानी कि इस मोटर के द्वारा आप कितनी दूरी तक, कितनी ऊंचाई तक पानी पहुंचा पाएंगे। तो इस मोटर के द्वारा हम चौवन फीट यानी कि 18 मीटर तक हम दूरी तक पानी या ऊंचाई तक पानी पहुंचा पाएंगे। डिस्चार्ज की हम बात करते तो एक मिनट के अंदर हम 35 लीटर पानी इस मोटर के द्वारा ले सकते हैं। यानी कि दोस्तों जब आपको ऊंचाई के ऊपर पानी पहुंचाना हो या दूरी के ऊपर पानी पहुंचाना हो तो अलग-अलग एरिया के हिसाब से यानी कि अलग-अलग दूरी के हिसाब से जो पानी का भाव रहता है वह भी कम ज़्यादा रहता है। रेंज की हम बात करते हैं तो 14 से 20 मीटर का दिया हुआ है। अब मैं आपको सरल भाषा के अंदर जो मेन पॉइंट है वह बता देता हूँ कि इस मोटर के द्वारा हम कितनी दूरी से पानी खींच सकते हैं। यानी कि दोस्तों आपको सप्लाई का पानी खींचना है तो इस मोटर के द्वारा आप 100-150 फीट दूरी से आसानी से पानी खींच सकते हैं। यदि आपके घर के अंदर जो पानी है वह टूट टूट कर आता है यानी कि आराम आराम से रुक रुक कर आता है तो भी इस मोटर के द्वारा आप फास्ट तरीके से पानी ले सकते हैं। यानी कि दोस्तों दूरी से आपको सप्लाई का पानी खींचना तो उसके लिए बहुत ही बेस्ट ये पानी की मोटर है। इसके बाद में हम बात कर लेते हैं कि आपको ऊंचाई के ऊपर पानी पहुंचाना है तो इस मोटर के द्वारा आप 3 मंजिल, 4 मंजिल, 5 मंजिल तक आसानी से पानी पहुंचा सकते हैं। यदि आपको ज़मीन के अंदर गहराई से पानी खींचना है तो इस मोटर के द्वारा आप 15 से 20 फीट नीचे गहराई के अंदर पानी होता है उसको आसानी से खींच सकते हैं। इस मोटर का जो मेन यूज किया जाता है वह यूज किया जाता है सप्लाई के पानी के लिए। यानी कि दोस्तों आपके घर के अंदर सप्लाई के पानी से रिलेटिव अनेक प्रकार की प्रॉब्लम होती है, जैसे कि पड़ोस वाले ने मोटर चला ली तो आपके घर के अंदर पानी नहीं आता है, या फिर पानी जब आता है तो रुक रुक कर आता है। आपको 100-150 फीट दूरी से पानी खींचना है। इसके अलावा आपको ऊंचाई के ऊपर पानी पहुंचाना है, यानी कि 3 मंजिल, 4 मंजिल, 5 मंजिल तक पानी ऊपर पहुंचाना है टैंक के अंदर, तो उसके लिए बहुत ही बेस्ट यह पानी की मोटर है। इस मोटर के अंदर जो कैपेसिटर लगा हुआ है वह C S I R capacitor लगा हुआ है। इस मोटर को कहीं पर भी आपको इंस्टॉल करना है तो आपको यहाँ पर होल दिखाई देंगे। दो होल यहाँ पर आपको राइट साइड में दिखाई देंगे, दो होल आपको लेफ्ट साइड के अंदर दिखाई देंगे। अब हम बात कर लेते हैं इस मोटर के Price के बारे में। ये जो मोटर आपको मार्केट के अंदर दस हज़ार रुपये से लेकर दस हज़ार पाँच सौ रुपये के बीच के अंदर मिलेगी। ये मैंने आपको अप्रोक्स आज का रेट बताया है। Time to time rate motor का चेंज भी होता रहता है। गारंटी वारंटी की हम बात करते हैं तो ये पहली बात तो मोटर कभी भी खराब ही नहीं होती है और हर एक कस्टमर texmo कंपनी की पानी की मोटर पसंद भी करता है, परंतु कंपनी के द्वारा इस मोटर की कोई भी गारंटी वारंटी नहीं दी जाती है। और दुकानदार से जहां से आप इसे परचेज करेंगे, दुकानदार आपको एक बार टेस्ट कराएगा, उसके बाद में आपको 1 या 2 दिन की गारंटी वारंटी दे देता है कि आप घर पर चलाकर इसको चेक करें। यदि घर के ऊपर पानी की मोटर नहीं चलती है तो आप इसे चेंज करवा सकते हैं। इस मोटर की क्वालिटी ऐसी है, एक बार आपके घर में यह मोटर लग गई है उसके बाद में सालों साल चलने वाली मोटर है, यह कभी खराब ही नहीं होगी। अब बात आती है आप इसे परचेज कहाँ से करेंगे। आपके नज़दीक जो भी शहर है वहाँ पर आपको अनेकों दुकानें मिल जाएंगी जहाँ पर आपको इस तरह की इस कंपनी की पानी की मोटर मिल जाएगी, तो वहाँ से आप इस मोटर को परचेज कर लें।